Hello everyone, this is Manoj Kumari. Welcome back in my YouTube channel Maths Friend. And today we will start exercise 12.3 and question number second. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको क्वेश्चन नंबर सेकंड करवाऊंगी एक्सरसाइज 12.3 का। तो इसमें क्या है, find the area of shaded region. हमें शेडेड रीजन का क्या निकालना है, एरिया निकालना है कि जैसा कि फिगर में दिखाया गया है, ये फिगर बना हुआ है। If radii of two concentric circle, concentric circle क्या होते हैं बेटा, जिनका सेंटर एक हो, मतलब इसमें कितने सर्कल है, देखो टू सर्कल है, लेकिन सेंटर दोनों का क्या है, एक ही है। विथ सेंटर ओ, दोनों का सेंटर ओ है, are seven centimetre and fourteen centimetre respectively, and angle A O C is equal to कितना है, forty degree. A O C, A O C, ये जो सेंटर का जो एंगल है वो कितना डिग्री है, फोर्टी डिग्री। अब एंगल ए ओ सी कितना है, फोर्टी डिग्री। अब इस शेडेड पार्ट का एरिया, तो सबसे पहले आप फिगर को समझेंगे, ये दो कॉन्सेंट्रिक सर्कल है, तो देखो इसमें ये चीज बेटा क्या बनी हुई है, दो रेडियस और इनके बीच की जगह क्या बनी हुई है, सेक्टर। क्या बनी हुई बेटा, सेक्टर ऑफ द सर्कल है ये। और ये स्मॉलर सर्कल, जो स्मॉलर सर्कल है इसमें ये भी सेक्टर है और ये बड़े वाले सर्कल में सेक्टर बना हुआ है। तो शेडेड लेकिन बाहर बाहर वाले में, तो अगर आउटर सर्कल के रेडियस में से जो बिगर सर्कल का जो सेक्टर है उसमें से अगर ये माइनर सेक्टर का एरिया माइनस कर दें तो क्या आ जाएगा, area of this shaded part. समझ में आया बेटा, ये एक सेक्टर ही बना हुआ है बड़े सर्कल में भी छोटे सर्कल में भी। हमें शेडेड पार्ट जो बड़े सर्कल के अंदर आ रहा है उसका एरिया निकालना है, तो बड़े सेक्टर के एरिया में से हम इस स्मॉलर सेक्टर का एरिया माइनस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, एरिया ऑफ शेडेड पार्ट। तो राइट करते हैं जो दे रखा है हमारे पास, लिखेंगे let R be the radius of smaller circle, smaller circle. तो स्मॉलर सर्कल में क्या है, चाहे तो ओ बी कह दो चाहे ओ डी कह दो। O B is equal to O D कितनी है बेटा अपने पास, आर कितनी आ जाएगी, कितनी दे रखी है इसने, सेवन सेंटीमीटर। आर जो है वो कितनी आ जाएगी, सेवन सेंटीमीटर। छोटे सर्कल की रेडियस को हमने नाम दे दिया स्मॉल are. फिर कहेंगे let capital R be the radius of bigger circle, बिगर सर्कल की रेडियस देखिए क्या है, ये ओ ए और ओ, या ओ सी कह दो, तो O A is equal to O C, मतलब आर जो है वो कितनी आ जाएगी 14 सेंटीमीटर। बड़े सर्कल की रेडियस कितनी आ गई 14 सेंटीमीटर। तो हमें निकालना क्या है, जो शेडेड पार्ट है उसका एरिया निकालेंगे। तो हम लिखेंगे एरिया ऑफ शेडेड पार्ट, किसका, shaded part is equal to sector of bigger circle, sector of bigger circle minus sector area, sector of bigger circle minus ये क्या आ जाएगा sector of smaller, smaller circle, मतलब स्मॉलर सेक्टर है उसका एरिया और बिगर सर्कल है उसका एरिया। तो देखिए अब इसमें पुट करते हैं, इस क्या है इसका एरिया बिगर सर्कल का, ये क्या है स्मॉलर सर्कल का एरिया। तो क्या होता है बिगर सर्कल में क्या लिखें, थीटा अपॉन ये लिख दो चाहे area of shaded part is equal to area of sector of bigger circle और एरिया लिख देते हैं इसके आगे भी area of sector of smaller circle. तो ये कितना आएगा theta upon three sixty into pi capital R square, और ये कितना आ जाएगा थीटा अपॉन में three sixty into pi small R square. ये समझ में आया बेटा? तो देखो इसमें theta upon three sixty into pi दोनों में कॉमन है, तो हम इसको लिख दें theta upon three sixty into pi, और अंदर बच गया हमारे पास capital R square minus small R square. Theta की वैल्यू कितनी है 40 डिग्री, तो क्या लिख देंगे 40 अपॉन में कितना आ जाएगा 360 मल्टीप्लाई बाय पाई, पाई की वैल्यू कितनी ले लें 22 अपॉन में 7। अच्छा जी, ये हो गया आर स्क्वायर, तो 14 का स्क्वायर माइनस में किसका आएगा 7 का स्क्वायर, तो 40 अपॉन में 360 इंटू 22 अपॉन में 7 इंटू ये कितना हो जाएगा 14 का स्क्वायर कितना आ जाएगा, देखो 14 का स्क्वायर 196, 7 का स्क्वायर 49, तो 196 में से हम 49 क्या कर देंगे माइनस, 16 में से 9 गए कितने बच गए 7, और 8 में से 4 गया 4, ये कितना आ जाएगा 1। मीन ये आ गया हमारे पास 147। आर का स्क्वायर माइनस आर का स्क्वायर, 14 के स्क्वायर कितना होता है 169 में से 49 माइनस किया तो कितना आ जाएगा 147, ये आ गया। अब इसको कट करके देखो, 0 से 0 कैंसिल, 4 वन जा 4, 4 नाइन जा 36, 7 वन जा 7, 7 टू जा 14, 7 वन जा 7, फिर देखो 3 थ्री जा 9, 3 सेवन जा 21। अभी कैंसिल तो होना ही रह गए, 22 और 7 बच गए, ऊपर तो बच गए 22 मल्टीप्लाई बाई 7 और अपॉन में 3, तो कितना आ जाएगा ये 154 अपॉन में 3 इतने सेंटीमीटर स्क्वायर। अब 154 को आप डिवाइड कर लो चाहिए थ्री से, तो थ्री से डिवाइड करेंगे तो थ्री फाइव जा फिफ्टीन, ये जीरो और ये फोर उतारेंगे तो कितना जाएगा, थ्री वन जा थ्री, ये वन बच गया, फिर थ्री थ्री जा नाइन, तो ये कितना आ जाएगा हमारे पास, ये चाहे तो ये लिख दो वन फिफ्टी फोर अपॉन में थ्री सेंटीमीटर स्क्वायर, या हम लिख देंगे कि fifty one point three divide करेंगे तो इतने सेंटीमीटर स्क्वायर ये एरिया आ गया इस शेडेड पार्ट का। क्या किया हमने कि जो बिगर सेक्टर था उसके एरिए में से स्मॉलर सेक्टर का एरिया क्या कर दिया, माइनस कर दिया, जिसकी कैलकुलेशन आके हमारे पास आ गया 51.3 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो मैं पहले बता चुकी हूँ, जैसे मैं हर क्वेश्चन में आपको रिपीट कर रही हूँ कि जो भी इस टाइप के क्वेश्चन में जो भी फिगर गिवन है आप सबसे पहले उसको अंडरस्टैंड करोगे। जब अगर आपको फिगर क्लियर हो गया तो आपको क्वेश्चन बिल्कुल ईजी हो जाएगा, क्योंकि फॉर्मूला आपको पता होगा कि इस कि जो भी चीज़ दे रखी है, जैसे इसमें सेक्टर था तो सेक्टर के एरिया का फॉर्मूला क्या होगा। अगर लर्न नहीं है तो आप इसमें इंट्रोडक्शन की वीडियो या फॉर्मूलाज में मैंने सेंड कर रखे हैं उसकी वीडियो देख सकते हो। तो सारा का सारा जो भी क्वेश्चन है बिल्कुल ईजी वे में मैं आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करती हूँ ताकि हर बच्चे को अच्छे से समझ में आ जाए। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा बेटा। और इसी के साथ अपना क्वेश्चन नंबर सेकंड कंप्लीट होता है। नाउ थैंक्स फॉर वॉचिंग बेटा।